नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि कौशल और आप देख रहे हैं NewsClick. SIT की कल जो रिपोर्ट लखीमपुर खीरी मामले में कोर्ट में सबमिट हुई और जिसे कोर्ट ने एक्सेप्ट किया, उसमें SIT ने माना है कि जो गृह राज्य मंत्री हैं अजय मिश्रा, उनके बेटे आशीष मिश्रा के द्वारा पूर्व सुनियोजित कॉन्स्पिरेसी के तहत जो है किसानों पर पूरी तरीके से थार जीप जो है वो चढ़ाई गई थी। इस मामले में जो है SIT ने जब अपनी जो पूरी इन्वेस्टिगेशन सौंपी है कोर्ट को, उसमें उन्होंने कुछ धाराओं को जो है उसके अंदर ऐड किया है, कुछ को जो है आ, मैं कहूँ रिटेन किया है और कुछ को ड्रॉप किया है। आ, अगर मैं SIT की की जो रिपोर्ट है उसको शब्दशः आपके लिए कोट करूं तो SIT की रिपोर्ट ने ये माना है, जो ऑफिसर थे विद्याराम दिवाकर, वो अपनी रिपोर्ट में कहते हैं कि अब तक की विवेचना और संकलित साक्ष्यों से प्रमाणित हुआ है कि उपरोक्त अभियुक्त गणों द्वारा आपराधिक कृत्य लापरवाही एवं उपेक्षा से नहीं बल्कि जानबूझकर पूर्व सुनियोजित योजना के अनुसार जान मारने की नीयत से किया गया, जिससे पांच लोगों की मृत्यु हुई, कई गंभीर हुए हैं और कई मजरूहों को फ्रैक्चर होना पाया गया है। ये साफ तौर पर बताता है कि ये जो है पूरी तरीके से क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी थी, जिसको जो है गृह राज्य मंत्री के बेटे आशीष मिश्रा जो है उन्होंने अपने सहयोगियों के साथ रचा। इसमें जो उन्होंने मैं ये कहूँ कि जो सेक्शंस ऐड किए हैं उसको हम देखें तो इसमें आईपीसी की धारा 307 जिसके तहत अटेम्प्ट टू मर्डर और 326 जिसमें जानबूझकर चोट पहुंचाने के आरोप हैं, जिसे रिटेन किया है, जिसे हम कहें कि उन्होंने चार्जशीट में रखा है, उसमें 302 यानी मर्डर, एक सौ सैंतालीस दंगा, 148 जानलेवा हम कहें जानलेवा हथियार के साथ दंगा और एक सौ उनचास लॉ अनलॉफुल असेंबली और 120 क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी, उसको जो है उन्होंने रिटेन किया है। कुछ चार्जेस को उन्होंने हटा दिया है और ये ये जो है हम इन चीज़ों को थोड़ा सा हमें थोड़ा समझना चाहिए। जो चार्जेस हटाए हैं उन्होंने उसमें आई आईपीसी की धारा 279 जिसमें रैश ड्राइविंग या फिर हम कहें कि गलत तरीके से गाड़ी चलाना और तीन सौ फोर ए, तीन सौ चार ए डेथ बाय नेग्लिजेंस यानी कि लापरवाही से किसी की मृत्यु हो गई, उसको जो है उन्होंने ड्रॉप किया है। तो ये साफ तौर पर मान रही है SIT कि ये जो है पूर्व सुनियोजित हत्या थी जिसके तहत किसानों पे ये गाड़ियां चढ़ाई गई। हमारे साथ इस मसले पे बात करने के लिए हैं अशोक धवले। धवले सर नेशनल प्रेसिडेंट हैं ऑल इंडिया किसान सभा के। धवले सर, शुक्रिया NewsClick से बात करने के लिए। अगर मैं इस प्रस्तावना के जवाब में आपका पहला कमेंट चाहूँ तो आप क्या कहें?
आ, ये SIT का ये जो बात आई है, आ, ये तो बहुत भयंकर भी है और सच्चाई भी है।
और वही पहले दिन से हमारी संयुक्त किसान मोर्चा और अखिल भारतीय किसान सभा पहले दिन से तीन अक्टूबर पर जब ये हत्याकांड हुआ, जब ये हादसा हुआ, तब से हम ये बोल रहे हैं कि भाई ये पूर्व सुनियोजित हत्या थी। आ, इसमें कोई उपेक्षा या लापरवाही का सवाल ही नहीं था। आ, जो लाखों लोगों ने लखीमपुर खीरी का वीडियो देखा होगा, आ, जिसमें चार किसानों को कुचल डाला, एक पत्रकार को कुचल डाल के मार दिया, और हमारे तजिंदर सिंह विर्क जैसे हमारे एसकेएम के बहुत बड़े नेता, उनको तो पूरा ऑलमोस्ट ख़त्म करने का टारगेट तो वही थे, और वो 10-12 दिन हॉस्पिटल में थे, वो सब आप जानते हैं, सत्र में सत्रह दिन। तो ये सब मामला आज जो SIT ने जो ये किया है, ये जो निष्कर्ष निकाला है, मुझे लगता है बिल्कुल सही है। और उन्होंने ये जो दूसरा 307 और दूसरे जो कलम ये दिए, मुझे लगता है बिल्कुल सही है। ती-, तीन सौ दो तो है ही, एक सौ बीस कॉन्स्पिरसी का तो बी क्रिमिनल कॉन्स्पिरसी का है ही, और ये और दूसरे जो जोड़े हैं, मुझे लगता है बिल्कुल सही उन्होंने रिपोर्ट अपना दिया है। अ, और इसके अंदर एक बात हम देखते हैं कि ये सब होने के बावजूद, ये तो बहुत ही यानी शर्मनाक बात है, अभी ढाई महीने होने को आए लखीमपुर खीरी का हत्याकांड होने के बाद, लेकिन अजय मिश्रा टेनी जो गृह राज्य मंत्री है केंद्र का, आज भी वो बरकरार है केंद्रीय मंत्रिमंडल में, आज भी उसको बर्खास्त नहीं किया गया। और ये किसकी जिम्मेदारी है? प्रधानमंत्री जी की जिम्मेदारी है कि अपने कैबिनेट में ऐसे हत्यारे को रखे जिन्होंने किसानों को रौंद डाला था, उसके बेटे ने और उनके बाकी गुंडों ने, और ये अभी भी रहता है। ये पूरा गिरफ्तार करने का जो मामला है, ये पूरा अभी तक उसको तो 120 बी और 302 में उनको वो एक्चुअली ये गिरफ्तार करना चाहिए था, ढाई महीने तक हुआ नहीं है। इससे और ज़्यादा शर्मनाक बात पूरे देश में इतिहास में कभी हुई नहीं होगी।
आपने तेजेंद्र सिंह विर्क की बात की है ना, तेजेंद्र सिंह विर्क जो है तराई किसान संगठन के अध्यक्ष हैं, उनसे हमारी बात कल हुई थी। तो उन्होंने हमें बताया कि जब ऐसा सुप्रीम कोर्ट की पूरी जो फटकार पड़ी थी उत्तर प्रदेश के, जिसके बाद में SIT को जो है सीनियर आईपीएस ऑफिसर्स उन्होंने अपॉइंट किया और फिर retired Punjab and Haryana high court के जो जज थे उनको भी अपॉइंट किया। उन्होंने विर्क ने हमें ये बताया कि इस केस में लोगों को सुरक्षा दी जानी थी, आज तक विर्क को सुरक्षा नहीं मिली।
नहीं है, बात सही है, बिल्कुल सही है। विर्क जी को हमने मुंबई के महापंचायत में बुलाया था, वो आए थे, बहुत अच्छा उनका भाषण हुआ। तब भी उन्होंने हमें कहा कि देखिए सिक्योरिटी नहीं है, कुछ भी हो सकता है, ज़रा आप सिक्योरिटी का किसान सभा की तरफ से देखिए, यानी 28 नवंबर की बात मैं बोल रहा हूँ। हाँ, तो हमने पूरी सिक्योरिटी उनके एयरपोर्ट से लेकर आज़ाद मैदान और फिर वापस हमने वो रखी थी। ये भी बहुत ही भयंकर बात है कि जो मेन विटनेस है तेजिंदर सिंह विर्क जी, उनको कोई सिक्योरिटी नहीं दे रहा है। यानी ये बात, यानी इसका मतलब क्या है? अगर उनको नहीं दी जाती है तो फिर दूसरों को भी देने का सवाल ही नहीं आता है। यानी ये पूरा टैम्परिंग विद एविडेंस और उसको ये करने का ये जो पूरा रवैया है यूपी सरकार और केंद्र सरकार का, बहुत घिनौना तरीका है, उसमें कोई सवाल नहीं है। और कहीं भी मैं आपको कहता हूँ सही में पूरे देश भर में ये मामले को आप जानते हैं ना, वो पंद्रह अक्टूबर को दशहरा के दिन इस मामले के ऊपर पूरे देश में हज़ारों जगह में लाखों किसान और मजदूरों ने आ, ये सब बीजेपी के नेताओं की आ, ये जो एफीजी है वो जाल दी थी, जला दी थी उन्होंने। ये हुआ पूरे अस्थि कलश हमारे लखीमपुर खीरी के पूरे देश भर में संयुक्त किसान मोर्चा ने घुमाए। और मैं आपको कहता हूँ कि हर जगह में हज़ारों लोग इकट्ठा हुए उन अस्थि कलशों को वंदन करने के लिए, उनको ये करने के लिए। तो ये बहुत बड़ा मामला है और ये सही में दुनिया में किसी भी लोकतंत्र में होने की संभावना नहीं है कि कोई केंद्रीय मंत्री और उसका बेटा ये पूरा षड्यंत्र रचेगा, जैसे SIT ने बिल्कुल सही कहा है, और उसको कुछ नहीं होता है ढाई महीने तक। इससे पूरा ये नरेंद्र modi, amit shah की सरकार, बीजेपी, आरएसएस की सरकार, इसका जो घिनौनापन है ये बहुत क्लियर होता है।
अब इसमें जो है मैं कहूँ कि एसकेएम की भूमिका जो है, एसकेएम ने जो मैं कहूँ कि जो मोर्चे थे वो वहाँ से किसान आंदोलन को स्थगित किया था। उन्होंने कहा था कि हम यहाँ से मोर्चे उठाएंगे। ऐसी पूरी जो ये पूरा जो बैकग्राउंड है इसमें एसकेएम की क्या भूमिका होने वाली है, अगर आप समझा पाएँ तो।
एसकेएम ने कल ही इसके बारे में बहुत ही तीखा निवेदन हमने ऑलरेडी प्रसारित किया है और उसके अंदर हमने कहा है कि पहले दिन से जो हमारी मांग थी उसको फिर से हमने दोहराया है कि अजय मिश्रा टेनी को तुरंत बर्खास्त करना चाहिए कैबिनेट से और उनको गिरफ्तार करना चाहिए। हमने आगे करके ये भी बोला है कल कि ये मामले को लेकर हमारी पूरे देश में हमारा अभियान चलते रहेगा, पूरा चलते रहेगा और पूरे जोर शोर से चलेगा।
क्या आप यू मिशन यूपी की बात कर रहे हैं? मिशन यूपी, मिशन उत्तराखंड जो एसकेएम ने कॉल दी थी।
देखिए, उसके अंदर अभी पंद्रह जनवरी को जो एसकेएम की अगली मीटिंग है उसके अंदर वो तय होगा मिशन यूपी और उत्तराखंड। लेकिन एक चीज़ मैं आपको कहता हूँ, उसका अधिकृत जो भी निर्णय हो, लेकिन उत्तर प्रदेश का किसान, उत्तराखंड का किसान ये जानता है कि ये लखीमपुर खीरी का हत्याकांड और उसके अंदर कोई न्याय नहीं मिलना, इसके ऊपर आज भी बहुत बड़ा गुस्सा किसानों के अंदर है। और न सिर्फ इसके ऊपर है, लेकिन मैं आपको आगे जाकर कहूँ कि आज धान के लिए एमएसपी उत्तर प्रदेश में नहीं मिल रहा है। 1940 के जगह आज ग्यारह सौ रुपये में आज धान बेच बेचने को आज किसान को लगा है। दूसरी बात, अभी आप ये जो डीएपी फर्टिलाइज़र है तो इसका तो इतना बड़ा काला बाजार चल रहा है क्योंकि शॉर्टेज है, ये तो पूरे देश में है, यूपी में भी अभी मैं गया था, सात दिन मैं वहाँ था, पूरे किसान बिल्कुल गुस्से में है बीजेपी सरकार के खिलाफ। ये फर्टिलाइज़र का मामला, धान का मामला, एमएसपी नहीं मिल रहा, गन्ने का मैं आपको कहता हूँ, हमको किसान बोल रहे थे हाँ भुगतान नहीं है, हाँ इतना बकाया हज़ारों करोड़ रुपए का, डीजल पेट्रोल की जो आज बढ़ोतरी हुई है गैस की, उसके ऊपर लोग नाराज़ है। तो ये बात तो बिल्कुल चलती रहेगी, सवाल ही नहीं है।
ये चीज़ मैं कहूँ, जो हम कल देख रहे थे अलग अलग तरीके की रिपोर्ट्स, तो उसमें हम आ, आपने जब ये अजय मिश्रा टेनी की बात कही, उसके संदर्भ में मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि प्रधानमंत्री जो है अलग अलग मोर्चों पे जाते हैं या अलग अलग इवेंट्स पे जाते हैं, चाहे वो पर्टिकुलरली वो जो गृह मंत्रालय के कार्यक्रम है उनमें वो जा रहे हैं जब, तो वो वहाँ पे जा रहे हैं तो वो amit shah के साथ जा रहे हैं, दूसरे जो मंत्री हैं प्रमाणिक वो उनके साथ जा रहे हैं, लेकिन टेनी के साथ नहीं जा रहे हैं। क्या वो दूरियाँ बना रहे हैं? और अगर वो दूरियाँ बना रहे हैं तो फिर क्यों कोई गुरेज होना चाहिए कि उन्हें जो है मंत्रिमंडल से नहीं हटाया जाए?
बिल्कुल, उन्होंने तो एक्चुअली तीन अक्टूबर को ही निकाल देना था। ये तो बहुत ही शर्म की बात है, देश के प्रधानमंत्री, देश का गृहमंत्री, जो amit shah तो इसका बॉस है ना, अजय मिश्रा टेनी का, ये तो मिनिस्टर ऑफ स्टेट है, ये तो बॉस है, लेकिन दोनों ने इनको कैबिनेट से निकालने का अभी तक ढाई महीने के बाद भी फैसला नहीं लेते हैं। ये मुझे लगता है कि इससे ये पूरे सरकार का जो रवैया है, पूरा गुंडागर्दी का रवैया, पूरे हिंसा का रवैया, ये बहुत पूरे दुनिया के सामने बिल्कुल एकदम क्लियरली सामने आ गया है। और इसका जनता ज़रूर इसका ये लेगी, ब्यौरा लेगी और उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के चुनाव में इसका ज़रूर जवाब दिया जाएगा जनता की तरफ से, उसमें कोई सवाल नहीं। अभी आप देखिए ना, अजय मिश्रा टेनी, अभी गृह मंत्री का काम क्या है? कानून और सुव्यवस्था की हिफाजत करना, उसकी रक्षा करना, है ना। लेकिन जो गृह राज्य मंत्री है, कानून और सुव्यवस्था तो गई भाड़ में, और ये पूरा यही तो किसानों को और पत्रकारों को मार डालता है रौंद कर। तो ये जो बात है, मुझे लगता है कि ये बहुत ही घिनौनी बात है। इसकी निंदा जितनी की जाए उतनी कम है, लेकिन उससे भी ज़्यादा निंदा करनी चाहिए प्रधानमंत्री जी और गृह मंत्री जी की कि वो ऐसे आदमी को अभी भी अपने केंद्रीय मंत्रिमंडल में बरकरार रखते हैं। ये बात है। तो ये बहुत ही बेकार बात है, लेकिन उसका जवाब ये सरकार को बिल्कुल देना पड़ेगा यूपी और उत्तराखंड और पंजाब के चुनाव में।
तो ये थे अशोक धवले, जिन्होंने SIT की पूरी जो चार्जशीट है उस पर बात की है। बाकी खबरों के लिए NewsClick के साथ जुड़े रहिए। शुक्रिया।